हेलो दोस्तों, नमस्कार, सत श्री अकाल। मैं डॉक्टर अशोक गुप्ता, अशोक क्लिनिक पीतमपुरा दिल्ली से। आज हम बात करते हैं सेक्स। लोग कहते हैं सेक्स करने की दवाइयाँ तो आप देते हैं, बात आप करते हैं, लेकिन सेक्स ना करने की क्या नुकसान है, क्या डर है, शारीरिक क्या नुकसान है, दिमागी क्या नुकसान है? हाँ ज़रूर मैं बताता हूँ। जैसे हमें भूख होती है रोटी की, हमें रोटी नहीं मिलती हम बिस्कुट खाते हैं, बिस्कुट नहीं मिलता हम कोई सब्ज़ी खाते हैं, सब्ज़ी नहीं मिलती हम कोई फल खाते हैं। ऐसे ही सेक्स की भूख होती है। अगर किसी अच्छा होते हुए भी, कुछ करते हुए भी हम सेक्स नहीं करते, किसी भी कारण हम नहीं करते, बीमारी के कारण, डर ना कारण, शादी ना होने के कारण, जगह प्रॉपर ना होने के कारण, पार्टनर की बीमारी के कारण, कितने कारण होते हैं जो हम सेक्स नहीं कर पाते। मैं यही आपको बताना चाहता हूँ कि सेक्स करने के भी नुकसान होते हैं, सेक्स ना करने के भी होते हैं। सेक्स ना करने का आपके स्वभाव में चिड़चिड़ापन रहेगा, आपको प्रॉपरली नींद नहीं आएगी, आप हमेशा गुस्से में रहेंगे, आप अपना काम धंधा सर्विस प्रॉपर नहीं कर सकेंगे, घर वालों के साथ आपका मेल जोल वो साइड इफ़ेक्ट देगा, वो आप चिड़चिड़ापन रहेंगे, बात नहीं करेंगे, गुस्से में रहेंगे। पार्टनर के साथ भी आपका क्लेश होता रहेगा, कई दफ़ा तो लड़ाई झगड़ा और क्लेश में पोजीशन बदल जाती है। ये इसके नुकसान होते हैं। और फिजिकली जो शारीरिक नुकसान होते हैं वो भी हमारे सामने हैं। दिमाग के ऊपर बुरा असर पड़ता है, पेशाब में धात जाती है, हम लोगों को फालतू में सेक्स नहीं करते घर में किसी कारण, और लोगों को आंख मिचौली करते हैं, छेड़खानी करते हैं। कई दफ़ा हम प्रोस्टिट्यूट्स के पास जाते हैं जो सेक्स नहीं करने का हमें चांस ना मिले या हम ना करें किसी कारण, किसी ज़िद के कारण या किसी की बीमारी के कारण। ऐसे ही फिर हम प्रोस्टिट्यूशन के पास ना जा सकें, हम एक्सेसिव एक्सेसिव दिन में तीन तीन बार मास्टरबेशन करते हैं, उसमें भी प्रोटीन वाली बॉडी की कम होती है और हमें चिड़चिड़ापन, गुस्सा, गिल्ट फील होता है। और इसके अलावा सबसे बड़ा कारण, सेक्स नहीं करने को मिले तो इसी हालत में हम रेप कर डालते हैं। रेप के कितने बड़े ख़राब कारण मिलते हैं वो हम अच्छी तरह जानते हैं। इसलिए हर चीज़ का एक हिसाब किताब होता है। आपको हर हालत में जैसा भी है नॉर्मल लाइफ में सेक्स करना चाहिए। सेक्स ना करने के भी ये नुकसान है जो मैंने आपको बताए हैं, जो कम ही लोग बताते हैं और लोग अंदेशे में रहते हैं, अभी इसका क्या होता है जी, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, और गलत काम ज़िंदगी में होते हैं। देखिए, ह्यूमन लाइफ में लेडीज़ का भी उतना ही हिस्सा होता है। कहीं आदमी का हिस्सा नब्बे परसेंट है तो औरतों का हिस्सा साठ, पैंसठ, सत्तर परसेंट तक भी होता है। अगर औरतों का सेक्स करने को मन करता है और वो नहीं करती, सेक्स ना करे, तो उनके दिमाग के ऊपर भी ख़राब असर होते हैं। उनको गुस्सा और चिड़चिड़ापन, लोगों से अकेले रहना, हर आदमी से झगड़ा करते रहना, प्रॉपरली खुराक ना खाना, ऐसी तकलीफ़ें उनको होती हैं। और कितनी ही खूबसूरत औरत हो नेचुरली उसको कोई भी पसंद नहीं करता उसके स्वभाव के कारण, कि उसके स्वभाव में मेल जोल, सहयोग, मुस्कुराहट, स्माइल होती ही नहीं। इसलिए सेक्सुअल लाइफ को इग्नोर ना करें। अगर आपका विवाह हो चुका है तो आपको हर हालत में अपने सेक्स का थोड़ा बहुत जैसा भी आपका है, हर आदमी की नेचर होती है, कई लोग कम करते हैं कि ज़्यादा, आप कम कीजिए ज़्यादा कीजिए कोई बात नहीं है, लेकिन करिए ज़रूर। शादीशुदा ज़िंदगी का मतलब स्त्री पुरुष जीवन का मतलब ही सेक्सुअल लाइफ होता है। संतान तो बाद में होती है, हम सेक्स करेंगे तो संतान होगी ना। और शारीरिक तौर पर औरतों को मासिक धर्म की खराबियां हो जाती हैं, बड़ी प्रॉब्लम है, औरतों को लकोरिया हो जाता है कि उनको आ, सेक्स ना करने पर उस एरिए प्राइवेट पार्ट में थोड़ी मोटी सुरसुराहट होती है, इरिटेशन होती है, इचिंग होती है, वो खुजलाती है, कई दफ़ा फिंगरिंग करती हैं। तो ऐसी हालत में प्राइवेट पार्ट में इन्फेक्शन गड़बड़ होती है, यूरिनरी इन्फेक्शन हो जाती है, हाथ पैर थरथराते हैं, कांपते हैं, दर्द होता है, बैक में बहुत दर्द होता है औरतों के ऐसी हालत में, सर में चक्कर आते हैं, सर में बड़ा गुस्सा आता है और सिर दर्द बढ़ जाता है, सिर फटने को आता है, ऐसी मानसिक समस्याएं आती हैं। इसलिए जहाँ तक हो सके अगर आपकी हालत ठीक है और आप किसी भी हालत में सेक्स करना चाहते हैं तो आपको सेक्स करना चाहिए, उसको इग्नोर नहीं करना चाहिए। कई लोग समझते हैं मेरी ब्रेस्ट ख़राब हो जाएगी, कई लोग सोचते हैं मेरी प्राइवेट पार्ट ख़राब हो जाएगा, कई लोग सोचते हैं ढीलापन आ जाएगा, मेरी खूबसूरती चली जाएगी। सेक्स खूबसूरती को चार चांद लगाता है, ख़राब नहीं करता। इसलिए कभी भी आपको ज़रूरत पड़ती है कोई एडवाइस की, आप अशोक क्लिनिक में आइए, लेकिन समय लेकर मिलिए। आजकल मैं पीतमपुरा ही बैठता हूँ, मेरी पंजाब, हरियाणा, बॉम्बे कोई ब्रांच नहीं है। आपको मेरे लिए कोई भी सेवा है आप कांटेक्ट कर सकते हैं, आप व्हाट्सएप पे बातचीत कर सकते हैं, आप वीडियो कॉल में बातचीत कर सकते हैं और आप खुद आ सकते हैं। अशोक क्लिनिक पीतमपुरा में है, मधुबन चौक के पास, मेट्रो पिलर नंबर तीन सौ पैंसठ के सामने। मैं यूट्यूब पे भी हूँ, आप अशोक क्लिनिक को सब्सक्राइब करें, देखें। नमस्कार।